समस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं क्रिकेट में दोस्तों आईपियल शेडियूल जिसका इंतिजार सभी को है लेकिन इस पर 20 से आई कोई बयान नहीं दे रहा है तो क्या है पूरी जानकारी बताएंगे आपको इस वीडियो में तो अगर आप चाहते हैं कि आईपियल फिर से शुरू हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजो और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं ऐसे में दोस्तों अब एक खबर है जिसको सन्ट पर आईपियल के फैंस बहुत ही ज्यादा खुश हो जाएंगे दोस्तों कोरोनम हमारी की चलती आईपियल के सीजन को बीच में ही सगित कर दिया गया था अब भारती क्रिकेट बोर्ड यानि की BCCI के एक वरिश टाडिकारी ने जानकारी दी है कि आईपियल के बचे हुए मैच सितमबर में आईजित होंगे हाला कि ये मैच भारत में नहीं होंगे BCCI की मताबिक UAE में IPL के बचे हुए मैच 18 या फिर 19 सितमर को सुरू हो जाएंगे यह मैच 3 हफते में खेले जाएंगी यानि कि सबी मैचों का 3 हफतों के सेडियूल बनाया जाएगा जानकारी की मताबिक 17 की IPL का फानल 9 या फिर 10 अक्तूबर होगा IPL के 17 में 37 मैच बचे हुए हैं और योई में आयजित होने पर यह BCCI फ्रेंचाइजी और ब्राड कॉस्टर सभी के लिए बहतर रहेगा लेकिन दोस्तों अब तो IPL नस्दीक भी आगया है अभी भी BCCI पर कोई बयान नहीं दे रहा है और दोस्तों बदा देंगी कई विदेशी खिलाडी भी अभी इस पर मुहमर नहीं लगा रहे हैं क्यों IPL में उपस्तित होंगे भी या नहीं इसको लेकर अभी कुछ कंफर्म नहीं है सभी विदेशी खिलाडी खेलेंगे या नहीं तो दोस्तों आपको क्या लगता है क्या IPL फेर से सुरू होगा या नहीं आप कमिन बॉक्स में अपनी राय चरूर दीजेगा अगर वीडियो पहसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे